सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि कोई भी वीडियो मिस ना।
हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका Medical Dost और मेरे इस Medical Dost channel में आप सभी लोगों का एक बार से फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे Gudcef Dry Syrup के बारे में। हम बताएंगे इसके ढेर सारे फायदे के बारे में, इसके कंपोजिशन के बारे में, ये किस कंपनी द्वारा बनाया जाता है, इसकी प्राइस क्या होती है, इसके Side effects क्या होते हैं। दोस्तों, इन बातों को जानने के लिए आप इस वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप ना करें, इस वीडियो में शुरू से अंत तक जरूर बने रहें। साथ ही वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय ना गवाते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, Gudcef Dry Syrup कुछ इस तरह के व्हाइट और रेड कलर के कागज़ के कॉटन बॉक्स में आता है, जिसे बनाती है लाइफ स्टार कंपनी, जो कि काफ़ी अच्छी और जानी मानी कंपनी है। दोस्तों, इसमें 18 ग्राम पाउडर होता है, जो कि ये सिरप बनकर तैयार होता है 30 एम एल का। दोस्तों, Gudcef Dry Syrup की प्राइस की बात करें तो ये लगभग आपको पचासी रुपये के लगभग इजीली किसी भी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाता है। दोस्तों, इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसमें आपको ईच फाइव एम एल कंटेंट्स देखने को मिलता है। Cefpodoxime इसमें पचास एम जी डाला गया है। दोस्तों, Gudcef Dry Syrup एक एंटीबायोटिक है जो कि बैक्टीरियल संक्रमण की समस्या से छुटकारा दिलाता है। दोस्तों, ये एंटीबायोटिक इतना ज़्यादा फेमस है कि ईजिली आपको पूरे इंडिया में आसानी से मिल जाता है किसी भी मेडिकल स्टोर पे। ये काफ़ी अच्छा है और एक इथिकल प्रोडक्ट है। फ़ायदे की बात करें तो अगर पहले जान लेते हैं दोस्तों, गुडसेफ जो है ड्राई सिरप कितनी एज के बच्चों को हम दे सकते हैं, तो इसे हम पाँच महीने से ऊपर और तीन या चार साल तक के बच्चों में दे सकते हैं। ये खास तौर से बच्चों के लिए बनाया गया है। इसका टेबलेट बड़ों के लिए भी मार्केट में उपलब्ध होता है। दोस्तों, ये जिन बच्चों को बहुत ज़्यादा खांसी आती है, सूखी खांसी की शिकायत है, एक एक दो दो मिनट तक लगातार बच्चा खांसता रह जाता है, उन कंडीशन में इस एंटीबायोटिक का इस्तेमाल किया जाता है। या फिर जो बच्चा निमोनिया, अस्थमा का शिकार होता है, उन तरह के बच्चों में भी इस एंटीबायोटिक को दिया जाता है। या फिर श्वास नलिका में अगर सूजन हो गई है, कोई इन्फेक्शन हो गया है, उसे भी ख़त्म करने के लिए इस एंटीबायोटिक का इस्तेमाल किया जाता है। या फिर मुंह के अंदर टॉन्सिल पे सूजन हो गई है, कोई इन्फेक्शन हो गया है, टॉन्सिल लाल हो गया है, टॉन्सिल में दर्द होता है, उन कंडीशन में भी इस एंटीबायोटिक को दिया जाता है। साथ ही ये फेफड़ों के इन्फेक्शन से भी छुटकारा दिलाने में काफ़ी मदद करता है। या फिर पेट में किसी तरह का इन्फेक्शन है उसे भी ठीक करने में ये काफ़ी मदद करता है। या फिर बच्चों को अगर यूरिन इन्फेक्शन की शिकायत हो जाती है, उन कंडीशन में भी इस एंटीबायोटिक का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही अगर बच्चों की स्किन पे किसी तरह के फोड़े फुंसी हैं, कोई स्किन इन्फेक्शन हो गया है, या कट पिट गया है, चोट लग गया है, उन तरह के घाव और इन्फेक्शन को भी ठीक करने के लिए इस एंटीबायोटिक का काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही दोस्तों, अगर किसी बच्चे के कान में फोड़े फुंसी हैं, बैक्टीरियल संक्रमण है, कान बहता है, कान में दर्द होता है, उन तरह के इन्फेक्शन और दर्द को भी ठीक करने के लिए इस Gudcef Dry Syrup का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही अगर बच्चों के मसूड़ों में किसी तरह की दिक्कत रहती है, गलफड़ों पे दिक्कत रहती है या फिर नाक में किसी तरह की दिक्कत रहती है, उन कंडीशन में भी इस एंटीबायोटिक का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही अगर कोई बच्चा आग वगैरह से जल जाता है, स्किन पूरी तरह से जली जल गई है, फफोला पड़ गया है, तो उन तरह के घाव को भी सुखाने के लिए भी इस एंटीबायोटिक का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही ये एंटीबायोटिक फीवर की समस्या को भी ठीक करने में काफ़ी मदद करता है। वायरल फीवर की शिकायत हो या फिर टाइफाइड फीवर की शिकायत हो, उन कंडीशन में भी इस एंटीबायोटिक को डॉक्टर लोग प्रिस्क्राइब करते हैं इन तरह की समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए। दोस्तों, ये एंटीबायोटिक किस तरह से काम करता है ये भी जान लेते हैं। दोस्तों, ये एंटीबायोटिक जब हम बच्चों को पिलाते हैं तो उस, उनके बॉडी के अंदर दो तरह के बैक्टीरिया मजबूत मौजूद रहते हैं। एक बैड बैक्टीरिया होता है और एक गुड बैक्टीरिया होता है। तो ये गुड बैक्टीरिया की ग्रोथ को बढ़ाता है और बैड बैक्टीरिया को किल करता है, जिससे रोगी को रोग रोग में जल्दी से आराम मिल जाता है। ये इस तरह करके काम करता है। दोस्तों, Gudcef Dry Syrup जैसे मैंने शुरू में ही बता दिया कि इसे पाँच महीने से ऊपर और तीन या चार साल तक के बच्चों में दे सकते हैं, क्योंकि ये पचास एम जी का है। अगर ये सौ एम जी का रहता तो चार साल से ऊपर के बच्चों में भी दे सकते थे। तो दोस्तों, डोज की बात कर लेते हैं तो इसे पाँच महीने से ऊपर और साल भर के बच्चों में ढाई से तीन एम एल दिन भर में दो बार दे सकते हैं। वहीं बच्चा अगर एक साल से ऊपर का है, दो साल, तीन साल या चार साल तक का है, तो उसे हम फाइव एम एल दिन भर में दो बार दे सकते हैं। साइड इफेक्ट की बात करें तो दोस्तों, साइड इफेक्ट इसके बहुत ही कम देखने को मिलते हैं। अगर जिन बच्चों को Cefpodoxime साल्ट से एलर्जी है तो उन तरह के बच्चों को ना दें। इसके देने से निम्न Side effects हो सकते हैं, जैसे कि इस, इस स्किन पे इचिंग होना, स्किन का रेड हो जाना, स्किन पे ददोरे पड़ जाना, या फिर पेट का ख़राब हो जाना, या बहुत ज़्यादा गैस बनना, या फिर पेट में दर्द होना, इस तरह के कॉमन Side effects होते हैं जो कि सभी बच्चों को नहीं होता। तो ये था दोस्तों Gudcef Dry Syrup के बारे में सब कुछ। वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें।